आज चुरह अद्दार्च से दर्स शुरू होगा यह तर्जम शुरू होगा आज बिल्लाई मिन श्यत्वान रर्जीम बिस्मिल्लाई रर्मान रर्वीम हलता अलाल अलाल इन्साने हीन मिन अद्दारे लम यकुन शेम मजगुरा इन्ना खलकना लिन्सान मिन उत्फत अम्शाज नब्त लिये वजालनाह समियं बस्वीरा इन्ना हदेनाह सबीला इम्मा शाकरां इम्मा कफूरा इन्ना आतदना लिल्काफरीन सलासला वागलालं वस्वीरा इन्न रव्रारा येश्रबून मिन कासिन कान मिजाज वा काफूरा ऐन्न येश्रब बिहा अबाद ल् AP य।फज्रून हा तफजीरा वफ़ून ब नजर वेखाफून यौमन कान शरूरू मुस्तवीरा वयुत्यमून अत्ताम अला हुब्बही मिस्कीनं वयतीमं वासीरा इन्नमा नुत्यमुकूम लवजह लाहि लानुरीद मिनकूम जदाउं वला शुकूरा इन्ना नखाफ बिर्ब्बना यौम अबूस अम्तरीरा ववगाहुम उल्लह शर्दालिक अल्यौमे वलकाहुम लदुरतन वसुरूरा वजजाहुम बमा सबरू जन्नतन वहरीरा वजजाहुम बमा सबरू जन्नतन वहरीरा मुत्तकीन फिहा अल्ल अराइक ला यरवन फिहा शम्सन वला जम्हरीरा वदानियतन अलेहिं दिलालवा जल्लत खुतूफ।वः तल्लीला वयुताफ। अल्यहिं बे आनियति मिन फिद्वत वक्वाबिन कानत कवारीरा कवारीर मिन फिद्वतिं कद्दरू हा तगदीरा व्युस्कोन फीहा कासन कानमिजाज़ा जिन्जबीला आयनन फीहा तसम्मा सलसबीला व्यतूफु अलेहिं विल्दानु मुखलदून इजा रहत हुम हसिबत हुम लूलुम मन्थूरा वैजा रहता सम्मा रहता नईमं व मुलकं कबीरा आलियहुं थ्याब सुन्दूसिं खुद्रूं व इस्तबरक वहुलू व साविर मिन फिद्वतिं व सखाहुं रब्भूं शराबं तहूरा इन्हा जा काना लकुम ज़ाँ व काना सायुकुम मश्कूरा इन्हा नहनु नजलना लेकल कुरान तन्जीला फस्बिल्य हुक्म रब्बका वला ततए मिनुम आथिमन और कफूरा वजकुरिस्म रब्बका बुक्रतं वासी अस्वीला व मिन लेल फस्जु लहु व सब्बहु लेलं तवीला इन्हा उलाए युहिब्बून अलाजिलता व यदरून वराहुम यौम तकीला नानुखलकनाहुम वश्ददना अस्रहुम वएदाशे नाबदलना अम्तालहुम तब्दीला इन्हाद ही तदकिरह व मन्शाद तकद इला रब्बही सबीला व मा तशाओन इल्ला यशा ल्लाए इन्नल्ह कान अलीमन हकीमा युद्खिलु मैं यशाओ फी रह्मते व ज्जालिमीन आद्दलहुम अजबन अलीमा बिस्मिल्ह ररह्मान ररहीम सुर्यल मुशलात बिस्मिल्ह ररह्मान ररहीम वल्मुर्सलात अुर्फन वल्यासिफात अस्फन वल्नाशिरात नश्रन वल्फारिकात फर्कन वल्मुल्कियात दिक्रा उज्रन ओनुज्रा इन्नमा अतू दूनल वाकिछ वजन नुजूम तुमसत वजस्समा फुरजत वजस्जबाल नुसफत वजर रुसल वक्तत लएय यूम अज्जलत लियूम फस्फल लियूम फस्फल वमा अद्राकमा यूम फस्फल वहलु यूम जल्ल्मुकजबीन अलम नुलिक अलुलिक अव्लीन तुमनु नुद्बेहम अलाखरी आखिरीन अलम नुलिक अव्लीन तुमनु नुद्बेहम अलाखिरीन वजालिक नफल विल्मुजिमीन वैलुईं यूम जल्मुकजबीन अलम नखलुक मिन माई महीन फजालना हु फी खरार मकीन इला कदर मालूम फखदरना फनेम अलकादिरून वेल यूम जिल ल्मकजबीन अलम नजाल अर्द किफात नह्याँ वामवात वजालना फिया रवासिया शाम खातिं वस्केना कुमान फुराता वेल यूम जिल मकजबीन इन तुलिकू इला मा कुन्तुम बही तकजबून इन तुलिकू इला जिल जी तलात शौब ला जलील वला यूनी मिन ल्लहब इनमा तर्मी बे शर्र कल खस्र ला जलील वला यूनी मिन ल्लहब इननहा तर्मी बे शर्र कल खस्र कान्नहू जिमालात सुफ्र वेल यूम जिल मकजबीन वेल यूम ला यंतिकून वला यूजनू लहूं फयातजरून वेल यूम जिल मकजबीन वेल यूम ल्ल्वस्ब जमानाकूम वल वलीन फइन कान लकुम कैदुन फकीदून वैलु यूम जिल्मकजबीन इननल्मुत्गीन फी जुलाल वस्कुयून वफवाक्या मिम्मा यश्टहून कुलु वश्रबू हनीयं बमा कुन्तुम तामलून इनना कदालिक नजिल्मुसनीन वैलु यूम जिल्मकजबीन कुलु वत्मत्वू खलीलन इनकुम मुजर्मुन वैलु यूम जिल्मकजबीन वैला कील लहु मुर्कवू लायर्कवून वैलु यूम जिल्मकजबीन वब आये हदीतिं बादहू यूमिनून यून तीसमा पारा मुकमल हो गया है अब अगर इसके बाद वक्त को तो फिर सुरह अन्नावा शुरू करेंगे बिस्मिल्लह ररह्मान ररहीम अल्लह की नाम के साथ जो बेंतिहार रहम करने वाला बिल्मागे देने वाला और बार बार रहम करने वाला है हल अता अलल इनसाने हीन मिन दारे क्या इनसान पर जमाने में से कोई ऐसा लमह भी आया था कि वो कोई काबल जिकर चीज नहीं था हल अता अलल इनसाने क्या इनसान पर हीन मिन दारे जमाने में से कोई ऐसा लमह भी आया था लम यकुन शैम मुझकूरा कि वो कोई काबल जिकर चीज नहीं था यहां सवाल है मगर जवाब नफी में है जो इसमें मुझमिर है कि इनसान पर यह यह कहना चाहिए जवाब यह है कि ऐसा लमह जरूर आया था जबके वो काबल जिकर चीज नहीं था यह काबल जिकर चीज था चाहने जारे एक दो मैं तो जो करके सही बताता हूँ क्या इनसान पर कोई ऐसा लमह भी जमाने में से कोई ऐसा लमह भी आया था कि वो काबल जिकर चीज नहीं था आया था जवाब हमाशाई यह आया था कि ऐसा लमह भी आया था वो कोई काबल जिकर चीज नहीं था इन्ना खलकना लिन्साना मिन उस्फतिनम शाजन इसमें सारी ये जो पहला पहली आया था इसमें सारी इन्सान की तर्का की तारीख एक फिकरे में बेहन कर दी गई इन्सान ही था शुरू से आखर तक जब इनसान बन गया था तो फिर उस पर कोई लमषन आया है वो काबिल जिकर नहीं था पिर इनसान का तो अगाजी से जिकर कुर्ण करीम में आ रहा है कि जब इनसान बन गया तो गया मेराज ये तखलीक अपने मेराज को पहुँच के तो इसलिए ये बहुत ही गहरा कलाम है बहुत ही जामे माने कलाम है जो इनसाने इत्रगा के हर पहलू पर हावी हो जाता है या अगाजी से इनसान की पिदाइश मराद थी और बहसियत इनसान वो कुछ और चीज था एक लम्हा ऐसा भी उस पर गुजरा है वस दोर में कि वो किसी किसम के जिकर के काविल चीज नहीं थी मगर उस वह भी लफज इनसान ही उस पर इतलाग पाता है यानि इनसान का पैदा करना मकसूद था जबके वो उन हालतों में से गुजरा जो हालतें कावल जिकर नहीं थी अज़ जब इनसान बन गया है तो इनसान बनने के बाद की हालतें अब दर्ज हुई है यखिन हमने इनसान को एक मुरकब नुटफे से पैदा किया जिससे हम तरह तरह की शक्लों में ढालते रहे नुटफतिन अम्शाजिन मुरकब नुटफा जो मिला हुआ है दो चीजों से नबतली है में है मुगतलिफ शक्लों में उसे ढालते रहे फजालना हो समयम बसूरा फिर उसे हमने सुनने देखने वाला बना दिया इन्ना हदैना ये मा के पीट की बाते हो रही हैं इन्ना हदैना हुसस सबीला इमा शाकरा वैमा कफूरा यचिन हमने उसे सीधे रस्ति की तरफ अधायत दी खा शुकर गजार बनते हुए खा ना शुकरा होते हुए हदायत दी मतलब है चले इसको ब्रेक्ट पे रखा है मैंने खा वो शुकर गजार बनते हुए चले खा ना शुकर गजार होते हुए तो चले का लफज अलफाज में जाहर नहीं मगर हदायत दी के बाद उस चले का मुदमूर उसमें दाखिल है रस्ता दिखा दिए है अब वो शुर गुजार हो रहे बनते हुए चले या ना शुक्रा बनते हुए चले इन्ना हदैनाहु सबीला इम्मा शाकरं वाइम्मा कफूरा इन्ना आतदना लिलकाफरीन सरासल वा अगलालं सहीरा यकिनन हमने काफरों के लिए तरह तरह की जन्जीरें और तौक और एक भड़कती हुई आग तयार किये हैं जन्जीरें वही हैं जो दुनिया में उसको नेकियों से रोके हुए थी अच्छे कामों से या लगता परदारी से रोके हुए थी ये जन्जीरें बेशुमार है इसलिए सलासला को खुला छोड़ दिया है कई किसम की जन्जीरें हैं वोही जन्जीरें उसके लिए मुतमस्ल हो जाएंगी मन्मे के बाद इनल अबरारा यश्रबूना मिन कासिन काना मिजाजुहा काफूरा काफूरा जिसका मिजाज काफूरी होगा काफूरी मिजाज से मुराद है जो उसके अंदर नफसानी जज़बात को ठंड़ा करने वाला काफूर जोश खुरोश को ठंड़ा करने के लिए इस्तमार किया जाता है एन यश्रबू बहा अबादुल्लाहि युफज्रूना तफजीरा एक ऐसा चश्मा जिससे अल्ला के बंदे पीएंगे जिससे वो फार फार कर खुशादा करते चले जाएंगे यानि उस चश्मे को बढ़ाने की इस्ततात होगी उन्हें अपनी मेहनत के उपर और तफीक के उपर है किसी को ज़्यादा मेहनत और की तफीक होगी किसी को कम मेहनत की तफीक होगी यानि एक ही मुवला चश्मा नहीं है उससे खुदा के बाद बंदे मेहनतों के जिरिए बढ़ाते चले जाएंगे उसका मुझ खोलते चले जाएंगे दिन बिदेन उन्हें उसे ज़्यादा पानी मुएस्ट आएगा यूफून अबिन नवरे वयखाफून यौमन कान शर्रहु मुस्तुतीरा वो अपनी ब्रैकेट में रखा हुए अपनी वो मन्नत पूरी करते हैं कि वो लोग हैं जोने अपनी अपनी मन्नत बांदी हुई हैं वो उसे पूरी करते हैं युफजरून हा तफजीरा में भी गालबन उन्ही मन्नतों की तरफ इशारा है कि हर एक ने कुछ कर लेने की मन्नत बांदी हुई थी कुछ ज़्यादा बढ़ने की खुदा की रह में आगे बढ़ने की मन्नत की हुई थी तो वो मन्नत पूरी करते हैं और उस दिन से डरते हैं जिसका शर पहल जाने वाला है कान शर्रुह मुस्तत्वीरा और कुरान करीम की तर्जे बयान के मताबिक ये दुनिया में भी ऐसा दिन आ सकता है और आखरत में कोई दिन ऐसा तो नहीं जिसका शर पहल जाएगा मुराद ये है कि उसकी सजा जजा वसी होगी ऐसे लोगों पर जो सजा के मुस्तिक हैं वो फैल चुका होगा उन में से किसी को बाहर नहीं निगलने देगा और वो खाने को उसकी चाहत के होते हुए मिस्कीनों और यतीमों और असीरों को फिलाते हैं खाना जब जायद हो जरूर से उसक्त वो दे दिया जाता है वो कोई ऐसी बड़ी बात नहीं और जब खाने से महबत हो चुकी हो इतनी चाहत हो उस वक्त वो गरीबों और मिस्कीनों को खाना किलाएं हम हर्गिज ना तुम से कोई बदला चाहते हैं और ना कोई शुक्रिया इन्ना नखाफु मिर रब्बिना यखिन हम अपने रब की तरफ से आने वाले आने वाला प्रेकित में है कियुक्त अब में जब पूरा फक्र आपका पुड़ेगी हम अपने रब की तरफ से एक ते facto तिओरी चट़ाए हुए बद्खुल्क दिन का खौफ रכते हैं यह उस दिन का खौफ रखते हैं जो अपने रब की तरफ से हमाय रब की तरफ से आयेगा इसलिए आने वाले को ब्रैकेट में रखके यूँ पढ़ेंगे यकिन हम अपने रब की तरफ से आने वाले एक तियोरी चड़ाये हुए बद्खुलक दिन का खौफ रखते हैं मुफर्जात और मुझे दोनों ने इसी तर्जिमे की ताहिद की है पस अल्ला ने उन्हें उस दिन के शर से बचा लिया और उन्हें ताज़गी और लुफ वता फर्माएगे और अगर मस्तक्बिल में करना चाहे की तर्जिमा तो मस्तक्बिल में भी हो जगता है पस अल्ला उन्हें उस दिन के शर से बचा लेगा और उन्हें ताज़गी और लुफ अता फर्माएगा नदुरतन ताज़गी को कहते हैं सुरूर लुफ कहते हैं वजजाहुम बेमा सवरू जन्नतं वहरीरा और उस दिन उनको बसबब इसके कि उन्हें सवर किया एक जन्नत और एक किसम के रेशम की जजादी जाएगी रेशमी लिबास भी तर्जमा हो सकता है हरीरन का लोगत के लिहाज से और रेशम भी हो सकता है तो हरीरन को क्योंके नकला में रखा हुआ है तो उसका ये तर्जमा मैंने अख्तियार किया है एक किसम का रेशम यानि वो रेशम जिसको हम दुनिया में जानते हैं वो तो बहराल नहीं होगा यानि लेकिन रेशमी असर पैदा करेगा रेशम की मुलाइमत उसमे होगी रेशम का लुफ अता करेगा तो इसलिए एक किसम का रेशम एक किसम के रेशम की जिजा दी मुत्तकेईन फीहा अलल अराइक वो उसमें तख्तों पर तक्या लगाए बैठे होंगे ला यरौन फीहा शमसं वला जमहरीरा ना तो वो उसमें सخت धूब देखेंगे ना सخت सर्दी वदानियतन अलेहम विलालोहा और उसके साए उन पर जुके हुए होंगे और उसके मेवे पूरी तरह जुका दिये जाएंगे कुतूफ का मतलब खोशे भी हो सकता है और मेवे दी तो नेवे यहां ज़्यदा मुनासिब हैं और हदर्द मीज साहिब का मैंने बुर्ण करीम देखा है उसमें भी जिसा ने लफ्स नेवे ही को अख्तियार किया है और उसके साहिए उन पर जुके होंगे और उसके मेवे पूरी तरह जुका दिये जाएंगे पौँच में होंगे उनकी यह मतलब है और उन पर चादी के बर्तनों का दौर चलाय जाएगा और ऐसे कटूरों का जो शीशे के होंगे अब जो कटूरें है अगर वो शीशे के होंगे तो चांदी के बतन दो अलग अलग चीज़ें हैं या उन कुटोरों में कोई चांदी की सिफ़त है ये एक मुज़ून है जिसको अगली आयत कोल रही है उन पर चांदी के बतनों का दोर चला जाएगा और ऐसे कुटोरों का जो शीशे के होंगे ऐसे शीशे के जो एक किसम की चांदी से बने होंगे उनने उनको बड़ी महारत से तर्कीद दिया होगा वो शीशे जो एक किसम की चांदी से बने होंगे उनमें शीशों का की खूबी भी पाई जाएगी और चांदी की भी और ये जो कमाल है ये खास सनद चाहता है इसलिए फरमाया उसे उनोंने उसे बड़ी महारत उनको बड़ी महारत से तर्कीब दिया होगा और वो उसमें एक ऐसे प्याले से पिलाए जाएंगे जिसमें सोंट की आमिजश होगी सोंट की आमिजश से क्या मराद है आम तोर पर लोग सोंट को पसंद भी नहीं करते हैं तो उस प्याले से वो कैसे पियेंगे अज़त अग्दिस मुस्य मौद अलए इसलाम ने ये तफसीर फरमाई है जन्जबीन लफस के अंदर दो लफस जुड़े हुए है और उनके अंदर इस सोंट के माने है सनल जबला कोई ताकत के लिहाज से ऐसा मजबूत हो के पहार पर चड़ जाए तो ऐसे प्याले पिलाए जाएंगे जिन में तवानाई पैदा करने की ताकत होगी पहारों पर चड़ जाने के एहल होंगे बहुत मजबूती अता की जाएगी उनको उस मिश्रूब के जिरिये जो उनको पिलाए जाएगा एनन फीहा तसम्मा सलसबीला एक ऐसा अजीब चश्मा उसमें होगा जो सलसबील कहलाएगा एनन में अजीब होना दाखिल है यह इसको नकरे के तोर पर चोड़ा गया है इसका एक यह माना बनता है एक ऐसा अजीब चश्मा उसमें होगा जो सलसबील कहलाएगा वे यतूफु अलेहम विल्दानन मुखलदून और उनकी खिद्मत की खिद्मत को ब्रेक्ट में रखा हुआ है और उनकी खिद्मत पर हमेश की अता किये हुए बच्चे गूमेंगे यतूफु अलेहम उन पर घूमेंगे बाहर जो इसका मतलब खिद्मत ही है यही तो नहीं घूमेंगे बेज़ा इसलिए खिद्मत को ब्रेक्ट में मजीद वासे करने के खातिश दाखिल कर लिए गया है और उनकी खिद्मत पर हमेश की अता किये हुए बच्चे गूमेंगे हमेश की अता करने के माने एक तुई जन्नत में हमेश की है ही दूसरे ऐसे बच्चे नहीं हैं जो कुछ देर के बाद बढ़कर वो मर्द बनना शुरू हो जाएं उनकी अमरों पर भी एक किसम का जमूत होगा जमूत वहसे जो मन्फिमानों में इस्तमाल होता है मगर यहां मराद यह है कि एहल जन्नत की उम्रें नहीं बढ़ रही होंगी एहल जन्नत जिस जमानी या बच्च्पन के हाल में होंगे उसी में रहेंगे विश्यादून इजा रायताहुम जब तूने देखेगा तो उन्हें बखेरे हुए मोती गुमान करेगा और इससे जो बाद नाजान उलमा भलत तर्जम करने की गोश्ट करते हैं उनकी नफी कुलियत न कर दी गई है बच्चे हैं जो घूमेंगे रिद्गे या खिद्मत के लिए प्याले लिए हुए उनकी पस आएंगे मगर वो मोतियों की तरह होंगे वाइजा रायता थम्म रायता नईम मुलक कबीरा और जब तू नजर दोड़ाएगा तो वहां या दूसरी जगा लफ्ज थम्म है जिसका मतलब वहां है सुम्म नहीं है और जब तू नज़र दोड़ाएगा तो वहाँ एक बड़ी नेमत और एक बहुत बड़ा मुल्क देखेगा आलियहुं थ्याबुन सुन्दुसिन यानि कोई महदूर जगह नहीं है बहुत बड़ा मुल्क है वनना पहली तस्वीश के शीश से यह लगता है कि छोटी की जगह में कुछ लोग बैठे हुए हैं कुछ दर्चे घुम रहे हैं ये उस दुनिया की बात है जो बहुत वसी दुनिया है वन पर बारीक रषिशम के सब्ज लिबास होंगे और मोटे रषिशम के बी ये बारीक रषिशम के और मोटे रषिशम के लिबास से क्या मुराद है क्या मौसिम बदलेंगे वहाँ इश्योंस आपका ख्याल है सर्दियां गर्मी आती रहेंगी मतलब यह है कि हर एक की पसंद के मताबब इसको इख्तियार होगा पतला पसंद करता है तो मोटर पहने पतला पतला पहने और उनमें जो बुनियादी सिफ़त है सब्स और रेशन ये दो बुनियादी सिफात उनमें मौजूद रहेंगे सब्स होने से सरसब्सी की तरफ इशारा है और वो चांदी के कंगन पहना जाएंगे और उन्हें उनका रब शराब तहूर पे लाएगा इस सारी बातें चांदी की हो रही है सोने की क्यों नहीं सारी चांदी की बातें हो रही है शीशे भी चांदी की हो रही है क्या बजाया है अस्तु साब वक्राने की में दूसी जेका सोने की जिकर आ रहा है वहाँ सोने की जिकर है और खुबसूरती मुराद नहीं दर्जे हैं ये मेरे नजदी जन्नत का एक दर्जा बियान किया जा रहा है और चांदी बहुत आरा चीज है अगर उसका वित्तीन इस्तमाल किया जाए बहुत खुबसूरत चमटने वरी चीज़ है वगर दर्जे में सोने से नीचे है तो बादों का दर्जा बुलंदतर होगा वो उस जन्नत में होगे जिसमें सोना होगा लेकिन जब यह हम यह कहते हैं तो यह मुराद नहीं कि दो अलग अलग जन्नते हैं यह कैफियात हैं असल में इसलिए जब मैं इन बातों का बियान करता हूँ आयात के वाशनी में तो उससे दमाग आस्ता इस तरह बहग जाते हैं कि गोया तो अलग अलग मकामात हैं वहाँ कोई ठोस चीज़े हैं हरगी ऐसी बात नहीं है यह तंसीलात हैं जो बियान की जा रही है वही जगा वही मकाम अगर वह एक जगा कहना है उसको तो उसके अदर मुक्तित जहात होंगी डिमेंशन उसकी अलग अलग होंगी और एक ही स्पेस में डिमेंशन बदल जाएं तो वह कैफियतें बदल जाती हैं जीजें मुक्तित दिखाई देती हैं वसकावु रबहुम शराबं तहूरा और उन्हें उनका रब शराब तहूर पिलाएगा इन्ना हादा काना लगुम जजावुम वकाना सायुकुम मश्कूरा यकीन ये है जो तुम्हारे दिये बदला के तौर पर होगा या पढ़ने में बदले के तौर पर भी पढ़ सकते हैं लिखने में बदला लिखा जाएगा यकीन ये है जो तुम्हारे लिए बदले के तौर पर होगा और तुम्हारी सही मुश्कूर होगी इन्ना नहनु नज्जलना अलेकु लुकुरान तन्जीला यकीनन हमने ही तुझ पर गुरान को एक पुर्शौकत तद्रीज के साथ उता रहा है या मतबाद़ यह हो सकता है कि उम्दा तन्जील के साथ उता रहा है ये किस पुछ पसंद करेंगे ऐसा होना चाहिए जो आम उर्दुदान समझ भी सकता हो और लोट के लिएस भी दुश्टो अगर पुर्शौकत उड़ा जें जो फिरी होगा यकिन हमने ही तुझ पर गुरान को एक तद्रीज के साथ उता रहा है नजलना तन्जीला और तन्जील में नकरे की हसियत से उस तन्जील की अजमत और शौकत का बियान भी साथ दाखिल है तो पुर्शौकत तद्रीज के साथ उता रहा है ज़्यादा काबल फैम है अंदा तन्जील के मुकाबल पर के नहीं जही रहने चलिए फस्परले हुक्मे रबेका वलातोते मिनहुम आथिमन और कफूरा पस अपने रब के हुक्म की खातिर सबर कर और उन में से किसी गुनागार और नाशुक्रे की पेर्वीना कर यहां सबर का एक और मफ़ूम भी मेरे जहन में है मुझे लगता है कि वो इस आयत के सियाक और सबाक में ज्यादा खाबल खुरूर होना चाहिए ज्यादा उस तरफ मेरा रुज़ाती रुज़ांस तो जाता है सबर की तारीफ रसूल सलम ने ये फरमाई हुई है जो नेकियों को चिमट के बैठ रहे है जो अल्ला के हुक्म पर ऐसा चिमटे कि उसे छोडने का नाम न ले और उन में से किसी गुनागार और ना शुखरी की पैदी न करे तो अल्मा का जो जहन है वो ले की बिना पर ले हुक्म रब कर में इस में जमोन की जहता है पस अपने रब की हुक्म की खातर सबर कर हुक्म के खातर में भी एक किसम को वो मुफ़ूम आ जाता है हुदा के हुक्ikh outta की खातर सबर में बरीध कर तक्लीफ तो होगी बैठा रहा है लेकिन उन में से किसी गुनागार और नशुक्रे की पैदिना कर सबर कर ये माना अपने अंदर एक खलकी सी अजियत भी रखता है और खुदा के हुक्म पर पावंद रहना मौमर रसुल्ला सल्लम के लिए तो किसी गिसम की कोई अजियत नहीं रखता था उनकी बातों से अजियत महुंच सकती थी ये बड़ा पेचीदा सा मसला बन जाता है दूसरा मतबादल तरज्य मैं आपके सामें रख देता हूं ताके पढ़ने वाले उसको भी जहन में रखें वो यूं होगा पस अपने रब के हुक्म पर ब्रैकेट में अमल होगा पर अमल पस अपने रब के हुक्म के लिए मजबूती से चाहिम रहे ब्रैकेट में पर अमल हो तो फियू बनेगा पस अपने रब के हुकम पर अमल के लिए मजबूती से काइम रह फस्बिर में ये माने दाखिल है मजबूती से काइम रहना और उन में से किसी गुनागार और नशुक्री की पैदी न कर वजख रिस्मा रबेका बुकरतं वासीला और अपने रब के नाम का सुबह भी जिकर कर और शाम को भी बुकरतं वासीला वज़ मिनलले फस्जुद लहू और रात के एक हिस्से में उसके हजूर सजदा कर वस्भे हुलला न तवीला और सारी सारी रात उसकी तस्बी करता रहा जो सजदे की रस्मी नमाज होती है जिसम का उठना और बैटना उस वगो नमाज जो है साई रात तो नहीं पढ़नी है दूसरी एक रुरान खरीम में साई रात की मनाही माजूद है मगे जिक्र अलाही उठते बैखते सोते जाकते होता रहता है इसलिए फर्माया मेनलले फस्जुद लहू रात के एक हिस्से में उसके हजूर सज्द में रह या सज्दा रेज रह या सज्दा कर ये है सिर्फ एक सवाल जो जिसमें एक लख एक तरीक की तर्जिमा को इक्तियार करना पड़ेगा एक हिस्से में उसे सज्दा कर में मुलूमत है कि एक ही सज्दा किया गया है हाना कि मुराद ये है कि सुझूद की हालत में रहे सज्दों की हालत में रहे पिर क्या इसका हल सज्वीज करेंगे आप सज्दा रेज जो मैं कह रहा हूँ सज्दा रेज रह अगर कर दिया जाए तो वस्जुत का तर्जमा सज्दा रेज रह हो सकते के नहीं यह स्वाल उस शुरुत में तर्जमा यू बनेगा रात के एक हिसे में उसके हुजूर सज्दा रेज रह और सारी साई रात उसकी दस्वी करता रह क्यों जी मौमिन साथ आप हैं सबसे बड़े माहरे क्रेमलियात हैं माहरे लोगों था हैं वाकिज़न माशालला और बड़ी बारीक नजर हैं कि लोगों को मिलती है से नजर सज्दा रेज रह हो सकता है तो वही होना चाहिए हैं यह रखें सज्दा रेज रह वजकर इसमा रबेका बुकरत वासीला वमिन लेले फस्दुल्लहू वस्बेहु लेलं तवीला इन्ना हा उलाई यहिबून अलाजिलता वयजरून वराहुम यौम उन्तगीला यखिरन ये लोग दुनिया से महबत करते हैं और अपने से परे एक भारी दिन को नदर अंदास कर रहे हैं यहां आजिला का वही तरजमा की है जो पहले मैंने किया था जिसकी लोगत वाज़ तोर पर इजाज़ देती है कि आजिला का माना मैज़ दुनिया है इसलिए मुझमूर की मुनास्बत से भी ये बिल्कु ठीक बैट रहे हैं फौरी रौनुमा होने वाला तरजमा करना पड़ेगा वरना वो तो पर ठीक नहीं है यखिनें ये लोग दुनिया से महबत करते हैं और अपने परे एक भारी दिन को नदर अदास कर रहे हैं हमने ही उनको पैदा किया है और उनके जोड़ बंद मजबूत बनाए है और जब हम चाहेंगे उनकी सूरतें यक्सर तब्दील कर देंगे बजलनाओं तब्दीला इन्ना हादेही तथकरा यकीनन ये एक बड़ी सबख सबखामूज नसियत है फ़मन शाद तखजा इला रबही सबीला पस जो चाहे अपने रब की तरफ जाने वाली रह पकड़ ले जाने वाली कुब्रेक्श में रखा है उसके बाहर बगैर भी मजबून वाज़ी रहते है पस जो चाहे अपने रब की तरफ रह पकड़ ले वमात शाओना इला आयशा लाह तुम कुछ भी नहीं कचा सकते सुआए इसके कि अल्ला चाहे वही ब्रैक्श में रखा हुआ है जो दाखिल भी रख रहने भी दिया जाए या हटा भी दिया जाए मुझमून तो वाज़ है ही में ख्याल में लेकिन एक जाएद लफ़ जाएद मुझमून की दिरफ वही से इशारा वजाता है कुछ भी नहीं चाह सकते सुआए इसके कि वही वही ल्ला चाहे जो तुम चाहते हो वहासिल नहीं हो सकता मराल होगी वरना तो इनसान जो बहुत कुछ चाहता है जो अल्ला नहीं चाहता तो यहां यह मुराद नहीं है कि बद लोग को बरी बात चाहीं नहीं सकते कि अल्ला बरी बात हैं नहीं चाहता मुराद यह है कि जो तुम चाहते हो उस पर अमल दरामद नहीं हो सकता और कुछ भी हो चाह अच्छा हो या बुरा हो अमल दरामद उस पर तभी हो सकेगा जब अल्ला की अजाज़त होगी यानि वही चाहे ल्ला कि यह हो जाए यह माने इसमें हो गए इस पहलों से अगर ब्रैकेट में वही रख दिया जाए तो कोई हरज नहीं मेरे खाल में तुम कुछ भी नहीं चाह सकते आगे ब्रैकेट में कि हो जाए ये भी इसलिए दाकिल किया था कि कुछ भी नहीं चाह सकते कि हो जाए सवाइस कि वही आल्ला चाहे यकीन अल्ला दाइमी इल्म रखने वाला अलीमन और साहिब हिक्मत है युद्खिलु मैं यशाओ फी रहमते वो जिसे चाहता है अपनी रहमत में दाखिर फर्माता है और जहां तक जालिमों का तालुख है वाल्जालिमीन आद्दा लहुम अदाबन अलीमा उनके लिए उसने दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है सूरह अल्मुर्सलात बिस्मिल्लाहिर्रह्मान ररहीम अल्ला के नाम के साथ जो बेंतिहार रहम करने वाला दिन मांगे देने वाला और बार बार रहम करने वाला है वल्मुर्सलात अर्फन गस्म है पैब पैब भेजी जाने वालियों की अर्फन के ओपर खूब नहीं तहकी कर ली है हर्स किसम की लुगा देखी है यहां यही माना यहां ज़स्ता है अर्फन एक के बाद दूसरी के बाद और दूसरे इसमें एक और लतीफ माणी भी दाखिल है उन मौजों को भी उर्फन कहा जाता है जो बुलंद हो और बुलंद होने वाली मौजें तो चड़ती है तो बहुत उच्छा चड़ जाती है तो चूंके यहां दरसल हुआई जहाजों की पेशगोई भी हो सकती है इसलिए उर्फन में उस तर भी इशारा है और मौजों में मौजों में भी यह बात है कि एच्छ के बाद दूसरी मौज उच्छती है तो दोनों माने बयक वक्त यहां इकटे हो जाते है गसम है पैब पैब भीजी जाने वालियों की फिर उनकी जो बहुत तेज रफतार हो जाती है आगाज में रफतार उनकी तेज नहीं होती मगर फिर बढ़ते बढ़ते बहुत तेज हो जाती है आजकर जितने भी जेट हैं उन पर ये इन दोनों आयात का बैन ही इसी तरह तलाप होता है और जब ये रवाना किये जाते हैं तो टोलियों में रवाना किये जाते हैं एक के बाद दूसरी टोली भेजी जाती है और वो मौजों की तरह बलंद होती चली जाती है और फिर रफतार उनकी तेज से तेज तरह होती चली जा रही है तो बहुत ही उम्दा नक्षा है माजूदा जमाने की सवारियों का हुआई सवारियों का और इसी सूरत में आगे पिर समंदरी सवारियों का भी नक्षा खेंचा जाएगा वन नाशिरात नश्रन और अच्छी तरह नश्र करने वालियों की क्या चीज़ें वो नश्र करती हैं जो चीज़ें वो लेकि जाती हैं वो नश्र करती हैं फल फारिगात फर्कन पिर वादे फर्क करने वालियों की वो जहाद जो अगर बंबारी करते हैं तो फर्क करते हैं और तमीज करते हैं दोस्तों दुश्मन में और दावा ये करते हैं कि हमने सिर्फ उन टार्गेट्स पे बंबारी की है जो फूजी टार्गेट्स थे और सिविलियन हमारे पेशे नदर नहीं थे लेकिन जब मार देते हैं तो करें माफ करना गलती होगी तो फल फारिखात फर्कन फिर वज़े फर्क करने वालियों की फल मुल्कियात जिक्रा यहां मुल्कियात जिक्रा में अल्ला कर जिक्र मुराद नहीं है बलके इंतबाह मुराद है फिर इनतबाह करते हुए फेंकने वालियों की मुल्खियात जिक्रन जिक्रन यह है इनतबाह के तौर पर कुछ फेंकती है वे चीज़े और आम तौर पर यह लोग पैंफिलेट गराते हैं फिर बड़ी कस्रत से उजरन और नॉजरन हुज़त या तन्बी की तौर पर दोनों मकासिद होते हैं हमने वाल कर दिया था तुमें हुज़त तुम पर तमाम हो गई है या तन्बी है इन बातों से बाद आजाओ वरना अगली रो जो है वो इससे भी ज़्यादा खतरनाक चड़ेगी अब यह जीब बात है कि आज़कल कि जो कुछ इराक में हो रहा है हरुपन हरुपन लफ़ज़न लफ़ज़न यही चीज़ है इश्तिहाबी शार्ट पहेंकते हैं सब कुछ तम्रीख कर रहा हैं और पिर आगे पिर दुबारा पिर आगे होगा फिर उसके बाद कुछ और आगे आने वाला है फिर कुछ और आगे आने वाला है अगर बगदार तबाह हो जागए फिर बस्तरब कर रूख करेंगे तो यह पिश्गोई हैं लफज़न तो न दोनों बातों का धिकर नी कर रहीं मगर यह इनका दस्तूर है आलमी जंगों में हर जगे यही चलता है सिर्फ एराक की बात नहीं है जहां भी यह रड़ाईएं चिड़ेंगी वहां यही कुछ होगा इन्नमा तुवदूनलवाके यकीन जिस से तुम ड़राय जा रहे हो लाजमन होकर रहने वाला है अब यह वो उनका नुजर नहीं यह अल्ला का नुजर है इन्नमा तुवदूनलवाके इसलिए मैं फरक करता हूँ कि यह नहीं समझें कि वही उनका नुजर उनकी ड़राना है उसके मतलिक अल्ला फर्मा रहा है यह खुद भी तो ड्राय जा रहा है उस तरह से वज्जर नहीं है जो अल्ला की तरफ से इन्जार हो रहा है वो सोचते हैं नहीं उससे गाफल है इन्नमा तुवदूनलवाके यकीन जिस से तुम डराय जा रहा है लाजमन होकर रहने वाला है फैजन नुजूम तुमे साथ कि कुन से जमाना होगा पस जब सितारे मान पड़ जाएंगे वैजल समाव फुरेजद और जब आसमान में तरह तरह के सुराख कर दिये जाएंगे वैजल जिबाल उनुसे फत और जब पहाड जड़ों से उखेर दिये जाएंगे यहां ताकत के पहाड भी मुराद हैं हमने खुला रखा हुआ है क्यूंकि दोनों माने मुमिन साहिब का भी ही मश्वरा था कि इसको खुला रहने दिया जाए ताकि जाहरी तोर पर भी पहाड़ों को उखेरा जाएगा और ताकत के जो बड़े बड़े पहाड काइम किये हुए इनों ने इनको अब वार्निक शुरू हो गई है अपना भी सोच लो कि तुम्हारी ताकतें उखेर दी जाएंगी कब होगा वेजर रसुल वकितत जब रसूल मुकर्रा वक्त पर लाए जाएंगे अब क्यामत में तो यह नहीं होना बारहाल बिलकुल वाज़ बात है क्यामत में तो पहाड ने उखेरे जाएंगी यह चीज़ें लाजमन इस दुनिया के उन्तरी के वेशगोई है और वो है जरी उल्ला फी हुल अन्बिया की तरफ इशारा है वो आने वाला आएगा जो मुखतलिफ अंबिया का चोला पहने हुए होगा और वो सारे अंबिया रसुल ल्ला स्लिल्ला स्लिल्ला के मतहद की जाएंगे इस रसुल अक्यदत ले आईये यौमिन उजलत किस दिन के लिए उनका वक्त मुकर्र था पूछा जा रहा है लियौमिन फसल एक फैसला कुन दिन के लिए यह फैसला इस दुनिया में मुकद्र है इस दौर आखिर में होकर रहना है बालहाल इस तरह मौमले गर्मर नी चलते रहेंगे अला ताला की तरदीर लाजमन जाहर होगी और यह सारे बाकियात होंगे के पहार उकेड़े गए हैं और नुजर जो हैं उसमें हर नभी की तरफ से उसकी कौम को गोया के एक इंजार है रसल उके तरद के यह माने भी हैं हर नभी के हुले में एक डिराने वाल आएगा जो दरसल उस قوم का नभी उस قوم को ड्रा रहा होगा गोए के जब अश्रत मुस्रीमा लिए साथ उस्लाम क्रिशन का चोला पहनते हैं तो एहल हिंदुस्तान को ड्राते हैं जब बुद का चोला पहनते हैं तो बुद मौमाले को ड्राते हैं जब इसा का पहनते हैं तो इस लिहाद से ये फैसले का दिन इन सब के लिए है लेकिन इनजार के बाद फैसले का दिन है और तुझे क्या समझाए कि फैसला कुन दिन क्या है हलाकत तो उस दिन जुटाने वालों पर या हलाकत होगी उस दिन जुटाने वालों पर अलम नुहलिक अवलीन क्या हमने पहलों को हलाक नहीं किया थुम्म नुद्बहुम अलाखिरीन फिर हम बाद में आने वालों को उनके पीछे नहीं लाए पह बह पह होता रहा है पहले दी इसी तरह हम मुझरिमों से सुलूख किया करते हैं हलाकत तो उस दिन जुटाने वालों पर क्या हमने तुम्हें एक खीर पानी से पैदा नहीं किया फजालना हु फी करार मकीन फिर हमने उसे एक करार पकड़ने की महफूज जगा पर नहीं रखा इला कदर मालूम एक मालूम अंदाजे तक फगदर ना फिर हमने उसे तरकीब दी ये अहां कदर ना फगदर ना नहीं है एक और जगदर ना भी तो आता है वो फगदर ना फिर हमने उसे तरकीब दी पस हम क्या ही उम्दा तरकीब देने वाले हैं या उर्दू वाली तरकीब मुराद नहीं है जो साइंटिफिक इसला है तरकीब देना कीमियावी तरकीब देना मुरकब बनाना ये मुराद है फिर हमने उससे तरकीब दी उसे ब्रेक्ट में नी चाहिए ब्रेक्ट में चाहिए उसा है नहीं डाला हुआ पिर हमने तरकीब दी पस हम क्या ही उमदा तरकीब देने वाले हैं वेलू यूम अजिली मुकजबीन हलाकत उस दिन जो टाने वालों पर अलम नजर अर्द आकिफातन क्या हमने जमीन को समिटने वरा नहीं बनाया आहियाम वामवाता जिन्दों को भी और मुर्दों को भी वजालना फिहा रवासिया शाम खातन वसकेनकु मान फुराता और हमने उसमें बुलंदो बाला पहार बनाए और तुम्हें मीथे पानी से बाफरागत सराप किया वसकेनकु मान फुराता फुरातन ये वो हालिया है इसलिए इसको बाद में रखा रही हूँ हमने उसमें बरंद दोबारा पहार बनाया और तुम्हें बाफरागत मीठे पानी से बाफरागत सराग किया वैलू यूम जिल्लिल्मकजबीन हलाकत उस दिन जुट्लाने वालों पर इन तुलिकू इला मा कुंतूं बही तुकजबून उसकी सिम्द चलो जिसे तुम जुट्लाने करते थे इन तुलिकू इला दिल्लिन दी सलाफ शौर ऐसे साइकी तरफ चलो जो तीन शाखों वाला होगा अब ये वाज़ तौर पर एटमी जंग और उसके असारात एटम के जो बद असारात होते हैं जो उसके निसीजे में बादल उखते हैं मौलिक उनकी तरफ इशार चलो जाए और है भी वो तीन शौगों वाला तो गालबन ये तीन का लफ़ वो तस्लीस की तरफ भी इशारा कर रहा है इंत और फौजों और फौजों में भी तीन फौजे हैं बरी फौज बहरी फौज और हवाई फौज तो लफ़ तीन यहां बहुत ही बर महल इस्तमाल हुआ है उसका ऐसे साइकी तरफ चलो जो तीन वला है ला वलीलिं वला यूगनी मिन ल्लाब ना तसकीन बख्ष है ना आग की लप्टों से बचाता है इन्नहा तर्मी मे शरर इन कलु खसर यकीन वो एक पिले की तरह का शौला पहिंकता है किले की तरह का शौला अब देख लें उस जमाने में कौन सी ऐसी चीज़ ती जो की तरह शोगा पहिंक सकती है तो सवर भी नही कर सकता है इस वह इसी चीज़ का कानाहू जमालातु सुफर इन्नहा तर्मी क्या जमालतु न ने कह दिया थे ठीक है कानाहू जमालतु सुफर गोया वो जोगिया रंके उठों की तरह है शोला भी ऐसा खौफनाक इतना बड़ा दो चीजे हैं उसमें एक किले की तरह इतना बड़ा शोला जो किले की तरह वसी और मुहीत हो और जमालात उनसुफर गोयव जोगिया रंग के उठों की तरह हैं किले में बुर्ज होते हैं उच नीच होती है उसके किनारों पर यही नक अक्षा उनका खेंचा गया है वैलू यौम एजिल्मकजबीन हलाकत उस दिन जुटलाने वारों पर हाज यौम एजिल्मकजबीन यह हो दिन जब वो गुंग हो जाएंगे वला योजनो लहूं फया तजरून और उनको इजादत नहीं दी जाएगी कि वो अपने उज़र प उनका गरीम पहले सवाल उठाता वो फसल कर दिन है क्या यह है फसल कर दिन इसमें फिर खोटे खरी की तमीज कर दी जाएगी यह यह है फैसला कर दिन जिसके लिए हमने तुमें एकठा किया और पहलों को भी अंबिया जो वक्त पे बुलाए गए थे यह मुराद है पुरान कौमें और नई कौमें सब इस फैसले की दिन हाजर होंगे और उनके तुजिये निप्टाए जाएंगे फइन काना लकूं कैदून फकीदून पस अगर तुम्हारे पास कोई तद्वीर है तो मुझ पर अदमा देखो कर देखो तद्वीर वैलू यौम अजिल मुकजबीन ह वफवाकिहा मिमा यश्टाहून और ऐसे फ्रों में जिनकी वो खाहिश रखते होंगे कुलू वश्रबू हनियम बमा कुन्तुम तामलून मज़ से खाओ और पियो उस बिना पर जो तुम अमल करते थे इन्ना कदालिक अनर्जिल मुसिन यखिनन हम इसी तरह नेकी करने वाल अजिदन इनकु मुजरिमून खाओ और कुछ देर मामूली फाइदा उठालो यखिनन तु मुजरिम लोग हो वहलू यौम जिली मुकजबीन हलाकत और दिन जुटलाने वालों पर वाइजा कील लहुम रुकवू ला यरुकवून और जब उनसे यह कहा जाता था कि जुक नहीं थे खुदा की हज़ूर जब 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 रुकु कमा वैलू यौम जिली मुकजबीन हलाकत और दिन जुटलाने वालों पर वे आईये हदीथिन बाद और यूमिनून और इसके बाद और और किस वियान पर इमान राएंगे हो गया वक्त आज लग रहे है मुझे की सब्सक्राइब तामे सुई है